हेलो स्टूडेंट्स, आज हम लोग पढ़ेंगे आनुवांशिकता, जिसमें जीन एवं व्यवहार को हम पढ़ेंगे। हेरिडिटी, जीन्स एंड बिहेवियर। जैसा कि आनुवांशिकता शब्द को जब हम देखते हैं तो आनुवांशिकता यानी हेरिडिटी यह माता-पिता से उनके बच्चों में शारीरिक गुणों तथा संगठनों का जीन्स द्वारा होने वाले संचरण का अध्ययन करने वाले विज्ञान को आनुवांशिक यानी जेनेटिक्स की संज्ञा दी जाती है। इस जीन्स के द्वारा व्यक्ति अपने माता-पिता से उनके शारीरिक अंगों, रूप, रंग, आकृति तथा विभिन्न मानसिक गुणों आदि को प्राप्त करता है। मतलब हम जब देखते हैं कि बच्चों का रूप, रंग, गुण उसके माता-पिता से मिलता है या उनके दादा-दादी से मिलता है, तो यह किसके कारण होता है? यह जीन्स के कारण होता है। अब हम आगे देखेंगे कि ये जीन्स कहाँ रहते हैं। ये जीन्स क्रोमोसोम्स में रहते हैं। अंडाणु और शुक्राणु दोनों में छोटी-छोटी एक जैसी संरचनाएं होती हैं, जिन्हें गुणसूत्र यानी क्रोमोसोम्स कहा जाता है। गुणसूत्र से तात्पर्य रंगीन पिंड मतलब कलर्ड बॉडी से होता है, जो पतले सूत या रेशे के समान होते हैं। शरीर की अधिकांश कोशिकाओं में गुणसूत्र देखे जा सकते हैं, लेकिन जो शुक्राणु अंडाणु युग्मनज यानी जाइगोट में होते हैं, वे ही वंशागति यानी इनहेरिटेंस में सहायक होते हैं, क्योंकि जब अंडाणु कोशिका तथा शुक्राणु कोशिका युग्मनज का निर्माण करती है, तब उनके गुणसूत्रों का विलयन व्यक्ति तथा माता-पिता के बीच एकमात्र जननिक कड़ी यानी लिंक होता है। गुणसूत्र दो प्रकार के होते हैं, एक्स क्रोमोसोम तथा वाई क्रोमोसोम। पुरुषों में यानी मेल में यह दोनों प्रकार के गुणसूत्र पाए जाते हैं, यानी एक्स क्रोमोसोम और वाई क्रोमोसोम दोनों गुणसूत्र पुरुषों में पाए जाते हैं, जबकि स्त्रियों में केवल एक्स क्रोमोसोम ही पाया जाता है। स्त्रियों के एक अंडाणु यानी ओवम के केंद्र में 23 यानी 23 जोड़े गुणसूत्र पाए जाते हैं, परंतु पुरुषों के जर्म सेल यानी जनन कोशिका के केंद्रक में 22 जोड़े ही गुणसूत्र पाए जाते हैं तथा एक बेमेल जोड़ा यानी एक्स वाई गुणसूत्र होता है। इसे सेक्स क्रोमोसोम कहा जाता है। एक्स क्रोमोसोम आकार के दृष्टि से बड़ा तथा वाई क्रोमोसोम आकार में छोटा होता है। इस प्रकार पुरुष के एक जनन कोशिका के केंद्रक में 23 जोड़े या 46 क्रोमोसोम तथा स्त्रियों के जनन कोशिका के केंद्रक में भी 23 जोड़े या 46 गुणसूत्र होते हैं। लेकिन स्त्रियों में भी एक जोड़े का आकार अपेक्षाकृत बड़ा होता है, जिसे सेक्स क्रोमोसोम कहा जाता है। गर्भाधारण के समय स्त्रियों के अंडाणु यानी ओवम से 23 क्रोमोसोम तथा पुरुष के शुक्राणु यानी स्पर्म से 23 क्रोमोसोम मिलकर 46 क्रोमोसोम या 23 जोड़े पेयर्स में बदलते व्यवस्थित होते हैं। अतः इसी समय कुछ शारीरिक और मानसिक गुण माँ से तथा शेष पिता से प्राप्त होते हैं। बच्चे का यौन निर्धारण भी इसी समय होता है, जब स्त्री का एक्स क्रोमोसोम तथा पुरुष का वाई क्रोमोसोम मिलता है तो लड़का तथा स्त्री का एक्स क्रोमोसोम तथा पुरुष का एक्स क्रोमोसोम मिलते हैं तो लड़की उत्पन्न होती है। यह पूर्णतया चांस पर निर्भर करता है कि कौन-कौन से गुणसूत्र मिलकर कौन-कौन से जोड़े बनाएंगे तथा कौन संतान उत्पन्न होगा। ठीक है, okay students, that's all, thank you.